ताजनगरी में बंदरों के आतंक से मुक्ति दिलाने के लिए नगर निगम ने तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। आगरा नगर निगम चार करोड़ खर्च कर बंदरों को पकड़कर उनकी नसबंदी करेगा और उन्हें जंगलों में छोड़ेगा। पहले चरण में ताजमहल के आसपास के 500 बंदरों को पकड़कर नसबंदी की जाएगी।
आगरा में बंदरों का आतंक किसी से छिपा नहीं है। बीते दिनों ताजमहल पर आने वाले एक दर्जन से ज्यादा देसी और विदेशी पर्यटकों को बंदरों के हमले का शिकार होना पड़ा। बंदरों के आतंक से पर्यटकों में दहशत का माहौल है और वहीं पर्यटक यहां आने से घबरा रहे हैं। लोग लगातार नगर निगम से उम्मीद लगाकर रहते हैं। आगरा नगर निगम ने वन विभाग से बंदरों को पकड़ने और उनकी नसबंदी करने के लिए अनुमति मांगी थी। नगर निगम के पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अजय कुमार ने बताया है कि नगर निगम को वन विभाग से अनुमति मिल गई है। वाइल्ड लाइफ एसओएस संस्था से चार करोड़ रुपए का करार किया गया है। इसमें उनके द्वारा शहरी क्षेत्र को अलग अलग जोन में बांटकर दस हजार बंदरों को पकड़ा जाएगा। बंदरों का लिंग जांच कर उनकी नसबंदी करके उन्हें जंगलों में छोड़ा जाएगा। सबसे पहले ताजमहल के आसपास से 500 बंदरों को पकड़कर पर्यटकों को राहत दी जाएगी। इसके बाद शहर के अन्य क्षेत्रों से बंदर पकड़े जाएँगे। डॉक्टर अजय कुमार ने बताया कि बंदरों की नसबंदी होने से इनकी बढ़ती हुई संख्या कम हो जाएगी। बच्चों के कारण बंदर कई बार लोगों को देखकर उग्र हो जाते हैं। बच्चे न होने पर उनका स्वभाव भी शांत रहेगा। बता दें कि पूर्व में तत्कालीन कमिश्नर प्रदीप भटनागर के द्वारा बंदरों के आतंक से मुक्ति का प्रयास किया गया था। दो करोड़ रुपए खर्च कर इसी संस्था के माध्यम से शहर में पिंजरे रखवाए थे। बंदरों को मथुरा के चुरमुरा स्थित हाथी रेस्क्यू सेंटर ले जाया जाता था और उनकी नसबंदी की जाती थी। कमिश्नर का तबादला होने के बाद यह व्यवस्था खत्म हो गई। बीते वर्ष एक आरटीआई के जवाब में आगरा शहर में तीस हजार से ज्यादा बंदर होने की जानकारी वन विभाग ने दी थी। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।